कि विश्बंदनी संत्सम्राड सद्गुरु कभीर देव मुद्मंगल में संत्समाच सबीद रंप्रेमी सज्जन सक्ति सरुपाय माताय और बहन छोटे छोटे बच्चे और बच्चियां सभी को बंदन अविननन करते हुए आज जो कुछ सेवा है जो बीस बीस रुपया संतों को भेंट में दिये हैं वो रामफूल सेनी बांदी कुई से बजवाया था उन्होंने राजस्तान से एक हजार रुपया बोले महाराज को संतों की सेवा कर देना कोछ बंदारे में ले लेना तो एक हजार रुपया रामफूल सेनी बांदी कुई राजस्तान से और ग्यारो सो रुपया मारे कैलाश्चन मुरारवाले पांस रुपया हिरालाल जी दहेरी जो मनिया धौलपर में ही है और ग्यारो सो रुपया मनोज कुमार जो गोकुलपरा पोर्शा मद्द प्रदेश जिला मुरेना लगता है और पांस रुपया भाईया को ये कभी इंदल सींग जो नंदपुरा राजा खेडा के पास में है इन दानवीरों के लिए सदगुरु संतों की तरफ से कोट कोट सादुबाद धन्वाद बास्तमी जो भाई बेन सुनते हैं कुछ अच्छा लगता है तो अपर वो सेवा करते हैं सोचते हैं के चलो तमाम पैसा खर्च होता है कोई आत्मी अगर गुट का खा जाता है तो पचास रुप्य के गुट का खा लेता है और अगर कोई सादू की बात लग गई और उसने छोड़ दिया उन गुटकाओं को तो पंदरश है की फाइदा भई है बो तो सरीर की भई है पैसों की भई लेकिन सरीर की फाइदा की तो हम कीमती नहीं बता सकते हैं कि सरीर की फाइदा कितनी भई क्योंकर इन ब्यस्टनों से जीवन में नानांत्रें की भीमारियां और नानांत्रें की विक्रती पैदा होती हैं समाज में तो सोचते हैं कि चलो कुछ सेवा में भिजवादो संतों की में और अच्छी बात है वोही संत दानफले तो होता है कोई भईया सराप पीता है आज कितनी भैनें विचारी परेशान है बच्चे परेशान है लोग सराप पीते हैं और चाहें घर के मरें चाहें बच्चा मरें आदस के मजबूरन और वो जाकर के पी जाते हैं उतना कमाने ही पाते हैं तो फिर किसी और से लड़कर के भिरकर के पतनी के गेने गुडिया बच्चों की चीजों को बेच बेच करके और सरा पी जाते हैं और आदत ऐसी होती है इसलिए मेरे भाई बेनो बड़े सोबागी की बात है कि संतों की बात किसी की ठीक समझ में आ जाए चाहें वो व्यसन बीडी हो, सिकरेट हो, तंबांग हो, गुटका हो, गौंडमोर हो, मास हो, सराब हो कोई भी व्यसन है अगर हमारे अंदर में तो समझ लो कि हम चाहें ग्यान की बात हैं कितनी भी गुची नीची करें लेकिन हम एक छोटी चीज को अगर नहीं छोड़े पाते हैं तो हम उस ग्यान की अधिकारी भी नहीं है ग्यान का वो यदिकारी होता है जैसे कोई पात्र होता है बढ़िया अच्छा तो कोई दूद और घी भोजन की चीजें अच्छे पात्र में ही रखी जाती हैं यह नहीं है कोई गोवर डालनों तसला होए और भाई में बद्रोटीन है यह बाल्टी होए बैसी गंदी संदी हो भाई में दूद निकाल ले नहीं दूद निकालने के लिए कितनी विवस्ता बढ़िया अच्छी तरीगा से कहीं दूद फट नहीं जाए बांटी गंदगी नर रह जाए जिस पात्र में उसको गरम किया जाता है उसको कितनी बढ़िया अच्छी तरीगा से माता है दोती है बेंड दोती है और बोजन बनाते हैं तो कितनी सुद्धताई और पवित्रताई के साथ बनाते हैं तो कोई भी चीजे हैं बोजन पाने की खाने की उनके लिए सुद्ध पात्रों की आवसकता होती है जितना सुध्य पात्र होगा बढ़िया, उतनी उसमें वो चीजे अच्छी रहेंगी, अगर गंदा पात्र होगा, तो वो चीजें भी खराब हो जाएगी. इसलिए हमको अपने हिर्दे को भी सुद्ध बना लेना चाहिए अच्छा बना लेना चाहिए पवित्र बना लेना चाहिए जब जितना हिर्दे हमारा सुद्ध होता है पवित्र होता है उतना ही उतना ही हमारे वीतर में ग्यान टिकने लगता है सद्गुरु का कि शद्गुरु का ग्यान टिकने लगता है दीरे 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 और जहां ग्यान टिकने लगता है तो हमको यह बोध हो जाता है पूरा आत्मा परमात्मा क्या है क्या रहता है जब तलक सही अथारत बोध नहीं है तब तलक यह भी नहीं पता लगता है कहीं चर्चा चल रही है ऐसे ही कि आत्मा निकल करके आई किसी सागर में से तो मैंने पूछा कि भाईया वो आत्मा निकल क्यों आई वो निकल करके क्यों आई उसमें से और निकल करके आई तो पर अधर क्यों जाए रही है अगर पहुँच जयाएगी तो फिर निकल जयाएगी इसलिए मेरे बाई बेन हो ए आत्मा और परमात्मा की जो हम बात करते हैं वो बास्तम में दो नहीं है यह बड़ा भ्रम है हमारे अंदर में वो दो नहीं है वो एक ही चीज़ है क्योंकर दो सत्य नहीं होते है अजैने अगर तो जयो हुआ है और परमात्मा को भी कहने क्योंकर वो हम अजर अमर अखन, अभिनास है तो जो हमें हम लिए जिसमें से आत्मा अलग हो गई यो पर्मात्मा अलग हो गया अगर तो चूट और वजय और अमर अखंड डबना सही नहीं गए और फिर मेरे अगर तूटे आई तो फिर उसमें मिलेगी कैसे इसलिए मेरे बहन भाई यह चीज दो नहीं है यह हमेशा समझ लेना कहीं कोई भाई कह रहे है ऐसे इसर और परमात्मा की बात तो हमने का इमांदारी से आप बताना किया इसर आपने देखा है कि उसको देखा नहीं जाता है वो निराकार है तो निराकार है तो फिर तुम को पता कैसे लगा जब वो उसका कोई रूप नहीं है उसका कोई रंग नहीं है तो फिर उसका पता कैसे लगा आपको इसलिए जे हमारी अनुमान और कलपना की बात हैं यह बात सही है कि हमें अपने आपको समझ लेना चाहिए कि यो ये ग्यान की धारा फूट रही है ये कहां से फूट रही है सारी चीज़ाँ का बोध हमको हो रहे आए तो कहां से हो रहे आए जब तुम उस जगह पर पहुंच जाओगे तो फिर तुम ही हो तुमारा ही जो सरूप है वो आत्मा का सरूप है और जब तुम अपने सरूप में ठीक ठीक गए तो वही उसी को परमबोध कहते हैं और परमबोध का इनाम परमात्मा है जहां बोध फैराब हो गया अपने आप में और इस्तिती बनी गई अपने आप में तो समय लो आपको परम बोध हो गया अब कोई कलपना नहीं रही है और यह परम बोध होता है सद्गुरु के सानित में रह करें जब हम सद्गुरु के सानित में आ जाते हैं मैंने जो साखी में बोला था कहें कभीर गुरु क्रपासों पाईए बुद्धी बिमल भिवेक तीन ताप सिग्रही मिटें सिरी गुरु चर्णनिकी तेख यह सद्गुरु का असीरबाद फ्लत हो जाएं पर फ्लत हो जाएं वहीं होता है जांठी में निर्मलता होती है पभित्रता नहीं हैं तो पर हम उन्ह Divities नहीं पाते हैं अगर कोई आ जाये गुरु आ जाये सादू आजाए कोई तथा गतत कोई भगवान आजाए कहीं से तब भी हम उसको नहीं पहचान पाएंगे और उसको नहीं समझ पाएंगे एक छोटी सी बात याद आई बताते हैं एक परिवार में तीन लोग थे पती पतनी और पुत्र यानि माता पिता और पुत्र तीन लोग थे और बहुत बड़ी गरीवी थे और वो परमात्मा को कोशते रहते हैं भगवान हमारा जीवन तो क्या ऐसे ही बीतेगा हम भी कभी ऐसे हो पाएंगे जो हम किसी को दे सके किसी को खिला सके एक बार थीन वो अपने खेत पर काम कर रहे है और कोई सादू के रूप में भगवान आ गया और बगवान भी अगर कोई आता है तो सादू को पर रूप में आता है भगवान किसे को कहते हैं प्राचिन का आल में भगवान कहते थे जो भगवा वस्त्र पहनते थे जो भगवत्ता को प्राप्त हो जाए अपने बोध को प्राप्त हो जाएं वो भगवा वस्त्र पहनते थे उस भगवा वस्त्र से ही भगवान सब्द जुड़ा हुआ है इसलिए बुद्ध को भगवान कहा महावीर को भगवान कहा राम को भगवान कहा क्रश्न को भगवान कहा और महापुरसों को बहुत बहुत भगवान कहा करके संबोधित किया जो अपने संबोधी को प्राप्त हुए अपने बोध को प्राप्त हुए और वो भगवान कहलाए तो बताते हैं कोई मात्मा के रूप में आ गए और उन तीनों को बुला करके उन तीनों से पूछा कि अब आप बताईए आप क्या चांते हों आप तीनों एक-एक बरदान मांग लो और ये ध्यान रखो हर किसी पर मांगना भी नहीं आता है हर किसी पर सोना भी नहीं आता है हर किसी पर खाना भी नहीं आता है हर किसी पर बोलना भी नहीं आता है हर किसी पर बैठना भी नहीं आता है यह तो बड़े विवेक की बात है आप सोच रहे होंगे महाराज हम तो रोज बैठ रहे हैं रोज खाय रहे हैं रोज पी रहे हैं तो यह सही बात है भिलकुल आप रोज खाय रहे हो बैठ रहे हो पी रहे हो बोल रहे हो चाल रहे हो लेकिन हमसे नीचे के इस तरह के और पसू वह भी रहत भी रहे हैं उनके वह सारे काम चल रहे हैं लेकिन वास्तम में जो सिद्दांद कहता है अब सच्छी अर्थों में वह तरीका का हमको गुरु माराज से प्राप्त होता है और वो अपनी विवीग से है जब सद्धगुरु की ऐसी दया होती है गुरु क्रपासों पाईए बुद्धी भिमल विवीग और तीन ताप से ग्रही मिटें शीरी गुरु चर्णन की टेग उन्होंने कहा के तु मांग लो आप तीनों एक एक बरदान मांग लो उन्हों को बहुत बड़ी कुशी वही के चलो आज आज हम बहुत कुछ राप्त कर लेगे जब मात्मा ने कहा के आप तीनों एक एक बरदान मांग लो तो उसने बोला अपनी पत्नी के लिए सारा कर दिया कि तुम मांग लो पहले और वो सोच रही कि जब से हम इनके साथ में आये हैं 40-45 साल की उम्र हो गई और इनके साथ में आकर कि हमको बिलकुल कोई सुक्सान्थी नहीं मिली तो फिर क्या मांगें तो फिर से हम क्यों नहीं एक बढ़िया सुन्दर रूप मांग लें और नई अवस्ता मांग लें उन्होंने कहा कि तो भगवन अगर आप देना चाहते हो तो मुझे 16-18 साल की एक बहुत सुन्दर कन्या बना देऊ उन्होंने कहा एव मस्त जाओ ऐसा आई अब कहां किसान की 50 साल की उम्मर और कहां वो 16-18 साल की लड़की और वो सोचने लगा कि ये तो मज़े ही बिगड़ गया पूरा ये क्या मांग बैठी जो मांगना था वो तो मांगा यह नहीं तब तलक बताते हैं कोई राजा उदर से सिकार खेलते हुए आ रहे और इस लड़की को देख करके और उनके मन में भावनाय कुछ ऐसी पैदा हो गई कहने लगा भाई ये लड़की कोई खेतों में काम करने लाइक है ये तो मेलों में रहने लाइक कोई राजकुमारी है और आप इसको ले आए हो आप चलोगी मेलों में और उसने नार्य लादी राजान हाथ पकड़ करके उसको बिठा लिया गोड़ा पर और ले करके चलता हुआ और वो विचारा देखता रह गया किसान अब मात्मा ने कहा के भाई आप तुम भी मांग लो बोले महाराज अब क्या मांगे वो तो मज़े ही खराब हो गया सब पूरा का पूरा पर महाराज जो गोड़ा पर बैठ करके गई है यह सुंदर राज कुमारी बने के यह सुवरिया बन जाए यह हमारे अंदर का प्रतसोद है जब इर्षा हो जाती है हां तो फिर चाहिए अपनों काम बिगज्जा है पर यह अब हम सुवन देंगे तो हुआ नहीं ले थे महाराज जो गोड़ा पर बैठ रहे हैं का यह वो सुवरिया बन जाए उन्होंने का एव मस्तु जाव ऐसा ही हुआ अब जैसे राजा ने देखा तो पहले तो वो इंसान के लड़की की हाथ थे और अब वो काले काले सुवरिया के पंजे पीछे को घूम करके देखा तो सुवरिया तो महारा धक्का सुनी चेंगे यह कोई जादुगर नहीं है क्या अभी तो एक राजकुमारी के रूप में थी और अब जैसुवरिया बन गई धक्का मारा तो अब कहते हैं नहीं कि अधर के रहे ना इधर के ने खुदा ही मिला ने विसाले सनम ना इधर के रहे अब तो बिचारी बटक गई बीच में राजा भी नहीं ले गया अब लोट करके कैसे जाए पर अब जाए तो पिर जा तो बैयी ने कहाँ कि भाईयर आधर के बहईए अरे तुम तो मेलों में जाओ कि में हमारे साथ में क्या मिला अब तुम को बढ़िया अच्छा देख राजा लिबा करके ले गया अब तुम मेलों में अ राम करना वैसं अब और बिचारी सर्म के मारें अपने मू लटकाएं वो तो पहले से इमामला बिगड़ गया अब ठीक है महाराज अब हमारा तो जो है वो ही और जो हमारी महासुवरिया बनकर के खड़ी है महाराज भन तो तुम बैसे के बैसे ही गंदेव अब मां सुगरिया बन करके खड़ी है तो हमें क्या मांगो और कोई उपाई नहीं है महात्माने का एव मस्त जाओ ऐसा ही हो तीन और फिर बैसे के बैसे ही देखो तीन बर्दान मांग लिए चाहीं माईं और भांके बाईं तो मांगना नहीं आता है हर किसी पर हर किसी बहाई पर ससंग सुनना भी नहीं आता है हर किसी बहाई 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 पर मैंने जो पहले कहा था जीवन जीनेगी कला वो सदगुरु संतों की माध्यम से प्राप्त होती है अगर थोड़ी सी जानकारी और विवेक होता उनके पास में तो तीन बर्दानों में वो राजा रईष बन सकते थे वो सादु मात्मा बन सकते थे परमात्मा को प्राप्त कर सकते थे लेकिन बास्तब में ही मांगने की कला भी नहीं थी उनके पास में तो हमारे पास में भी ये कला नहीं है जब हमारा विवेग जगा हुआ होता है तब ही हमको यथावत जैसे का तैसा नजर आता है और फिर हम उसमें निश्चे कर सकते हैं कि हमें क्या करना चाहिए फिर किसी की सीखी हुई बातों पर नहीं किसी की कही हुई बातों पर नहीं हम उसका स्वायन भव करें कि जो बात हमने सुनी है ये कांतलग सही है और स्वायन अनभव करोगे तो दो ही बात हो जाएगी हलकी होगी तो बात सरक जाएगी अगर बजंदार बात होगी तो वो तमारे वेतर में तिक जाएगी कि हाँ बिल्कुल बढ़िया एकदम बहुत बढ़िया अच्छी बात बताईए देखिए गुरु के जो लाल होते हैं जो विवेकी होते हैं उनमें भी एक कला होती है बताते हैं एक परिवार में चार लोग थे माता पिता पुत्र और बहु लेकिन चारों की दसा कोछ ऐसी थी माँ अंदी थी पिता का जीवन पूरा कंगाली में बीता और पत्नी पर कोई बच्चा नहीं था कोई वहाँ पर कोई मात्मा पहुंचे तो साम को रात पर विश्राम किया और जब सुवेरे मात्मा चलने के लिए तैयार हुए तब मात्मा जी ने का बेटा तू एक बरदान मांग ले मेरे से कुछ भी मांग ले पर वो लड़का ठीक होगा उसने का महाराज मैं इस तरीका के लोगों को मेरी माँ हैं पिता है पतनी हैं मैं सब को पूछ करके तब बात करूंगा और देखिए ऐसा ही करना चाहिए सब को कि कहते हैं कि पांच पंच मिली कीजे खाजा हानिलावे सवही को लाजा अगर वास्तव में कोई भी किसी कार्य को अगर करते हैं तो अपने घर परिवार छोटे वड़े की सला से अगर तुम करोगे तो तुम नीचा नहीं देखोगे कभी अगर अपनी मनमर जी से अपने स्वारत के बसीबूत हो करके और तुमने कदम उठा दिया तो कभी वक्त आएगा कि तुम अकेले लटकते रह जाएंगे और तुमारे भाई और म दोका देते हैं तो उसमें फिर तुम दोसी नहीं हो फिर उस दोस का प्रडाम उनको भोगना पड़े तो बताते हैं जाकर के उसने अपनी मां के पैर चुए यासीरबाद लिया और कहने लगा माता जी वो महत्मा आए साम को और वो बोल रहे हैं के बेटा एक बर्दान मिलू मा weekend का बेटां तु मेरि नजर मांग ले क्योंके वो अंडी थी नहीं और मांको ऐसा लग रहा था कि मेरी नजर मिल जाए तो नहीं दो-чार से और बढ़िया अच्छ जी लू जाइंजे तो माने का बेटा मेरी नजर मांग ले यह मांग ले ना जोसा दीखने लगे बेटा मेरो दो-चार वर्स को जीवन पढ़िया कट जाएगा ठीक है माता जी जाकर के पिता के पास पहुचा पिता ने पिता से का पिता जी वो महतमा जी आये थे और वो बोल रहे हैं कि बेटा एक वर्दान तू मांग ले तो क्या मांग लो माता जी ने तो बोला है कि तू मेरी नजर मांग ले मेरी द्रश्टी मांग ले आपकी क्या सला है पिता ने कहा बेटा अरे वो साथ द्वा साल में मत जाई बागी तो सेवा तुम करी रहे हो अरे तू सोनो और चांदी मांग ले ताते तेरो जीवन बढ़िया पंजाओ मेरो जीवन तो निर्दंता में बीता है कम ते कम तू तो सोनो चांदी ले ले कज थोड़ो बहुत हो ठीक है बहुत बढ़िया पिता के भी पैर चुं करके आया पत्नी के पास और पत्नी से पूछा कि देखो मात्मा जी आए और आपकी सेवा से वो बड़े कुस है और वो बोल है कि बता मांग ले जो मांगना है सो तो माता जी कह रही है कि मेरी द्रश्टी मांग लो पिता जी कह रहे है कि सोना चांदी मांग लो तुमारी क्या रजा है कि उस देवी ने कहा कि माता जी की सेवा तो हम करी रही है रही सोने चांदी की बात तो हम जीवत रहेंगे तो खम की सोभा बन जाएगी और आप निपुत्री नाम आपका मिट जाएगा ठीक है बहुत बढ़िया तीनों की तीन प्रकार की मांग रहें अब आया लड़का और संत जी ने कहा के बताओ बेटा आप क्या मांग रहे हो बोले महाराज क्या दो गए बोले हां मैं जरूर दूंगा तो बेटा मांग ले फिर क्या मां लड़का ने कहा तो गुर्देव मेरी अंदी मां अपनी आगों से अपने नाती को सौने चांदी के थाली और कटोरा में दूद पीता हुआ देखे कि एक ही मान में चार शिखार कि देखो यह होता है विवेग कि मां को द्रश्टी मिले गई कि सोने चांदी के कटोरा थाली लोटा मिले गए और पत्नी को पुत्र मिले गया और दूद पीवे भैसे और मिले गई तो जहां जो विवेग की लोग होते हैं बास्तमें ही वो इसी तरीका से वो अपना जीवन विवहार बढ़िया अच्छा जीते हैं जीवन जीने की कला उनके पास हम होती है उनका परमारत बढ़िया बन जाता है अच्छा बन जाता है समय समय पर दांद रम भी करते हैं दीन दुखियों की सेवा भी करते हैं भूंकों को वोजन प्यासे को पानी जरूरत के अनसार तन से, मन से, दन से सेवा करके और सद्गुरु के ज्यान के मादगम से अपने हिर्दे को निर्मल बना लेते हैं और फिर उनकी ध्यान साधना की विदी भी बन जाती है बास्त में ही और वो अपने परम तत को अपने परम बोध को प्राप्त हो करके उसमें ठहराव उनका होने लगता है और ये सक्ति पूरी की पूरी हमारे वीतर में है जब आप देखोगे गहराई से साम को बैठ करके देखो तो ये बाणि कहां से उठकर के आ रही है ये शांस कौन की सत्ता से चल रही है यह अंक कोहन की सत्ता से देख रही है ये कांए कौन की सत्ता से सुन रहे है और ये सारी की सारी क्रिया कैसे हो रही है अगर एक मुर्दा को हम देखते हैं तो मुर्दा की ने आँख देखती हैं ने कान सुनते हैं ने मुर्दा बोनता है और उसका कोई अंग हिलता टुलता है और उसकी सोबा भी बिगड़ जाती है बिलकु चाहे वो कितने बढ़िया कपड़ा पेने हो चाहे कोई वेन सोने चान्दी के कहने आबू सडों से डखी हो लेकिन जब उसके भीतर में वो चेतना नहीं है तो जब चेतना नहीं है तो वो सारा का सारा सब निरसल हो जाता है सब व्यरत हो जाता है तो वो कौन है बुत महीं और और कोई नहीं है अरे संतो भाई सब्द साद ना कीजे सादो भाई सब्द साद ना कीजे जोन ठोर सों सब्द उठते हैं सोईरे ठोर लखिली जे सादो भाई सब्द साद ना कीजे सादो भाई सब्द साद ना कीजे सब्द साद ना कीजे जोन ठोर से सब्द उठते हैं सोई ठोर लखिली जब तुम देखोगे तो तुम अपने हिर्दय तल पर पहुंच जाओगे और हिर्दय तल पर जब पहुंच जाएंगे तो फिर सब्द भी नहीं बचेगा ये भी ध्यान रखो जैसे उदारण के लिए हम देखें अपने भीतर में तो जब जब देखें तो हमारे भीतर में जो विचारों की प्रक्रिया चलती रहती है विचार चल अब हर भीतर में यह मनंकी गति विदिए आए कहिं-पति का चित्रً आया कहिं कहीं बेटे का चितर आया, कहीं बेटी का आया, कहीं परिवार का आया, कहीं दुस्मन का आया, कहीं प्रेमी का आया, कहीं पैसे का आया, कहीं लेने वाले का आया, कहीं देने वाले का आया, और उन्हें ही उसी धरा में हम बहते हुए चले जाते हैं और कुछ थोड़ी सी समय के लिए अगर हमारे भीतर में ये टिकाब शुरू हो जाए दियान रखो ये सबसे बड़ी सातना है और ये किसी मत और पंतक ही नहीं है और किसी के उपर थोपा नहीं जाता है आप जब करके देखो गए तो जब आप उस जगह पर आप देखो गए तो हमारे भीतर में भी वही परक्रिया चल रही है पहले जो विचार चल रहे हैं और जब हम सो जाते हैं तो फिर वही विचार वही संकलब विकलब और वो सपने में सुरू हो जाते है सपना शुरू हो गया लेकिन एक समय और आता है जिसको हम गहरी नींद कहते है जिसको सुसुपती अवस्ता कहते है जब गहरी नींद में हम जाते हैं तो फिर हम जगते हैं तो फिर बड़ा आनन्द आया काय को आनन्द आया ये कोई पता नहीं बहुत ऐसी बड़ी आनेंद आई ऐसा आनन्द आया तो काय का आनन्द आया खाने का नहीं पीने का नहीं बोलने का नहीं वो किसी बिशैपर का आनन्द नहीं था वो स्वेम हमारी जो चेतना है वो आनन्द सरूप है इसलिए आनन्द की अनभूती वही वहां और दुनिया की क कोई छीज आमारे पास नहीं थी काने में जो आनन्द आता है बोग में माता आता है खचनके लिए आता है ऑलीदी सिघ्रेट ते लोग को गृटगा क्यों आनन्द है वो सद्गुरु कहते है वो जीव का काल है वो शरीर का काल है इसलिए सच्ची अर्थों में वो आनन्द नहीं है आनन्द तो तुमारी चेतना का सोभाव है तुमारी वीतर का सोभाव है क्रोध तुमारा सोभाव नहीं है आनन्द तुमारा सोभाव है जब तुम क् हम क्रिया कर रहे हैं वो संसार किये चाहें बाहर क्रिया हो रही हो और चाहें हमारे वीतर हो रही हो लेकिन एक छड़ ऐसा आजाए कि वो क्रिया सांत हो जाए तो समयलों का उस समय वो क्रिया जैसे सुसुपती अवस्ता में तुम अपने परमात्मा में थे अपने राम में थे ऐसे ही जब हम ध्यान करेंगे तो हमारे मन के जब संकलब विकलब सांत होते चले जाते हैं बस ये साथना का सूत्र है कोई रूप नहीं देखना है कोई मंत्र नहीं जपना है किसी का नाम नहीं लेना है बस हम बैठे हैं जैसे एक भीतर में ऐसे जानो जैसे कोई एक सागर बिलकुल सांत है अब कोई हवा नहीं है कोई तरंग नहीं है कोई लहर नहीं है आप सांत बैठे हो बिलकुल और ऐसा भाव तमारे वीतर में उतरे आया जैसे एक धील के समान जैसे धील में सन्नाट अचाया हुआ है कोई तरंग नहीं है कोई लहर नहीं है कोई हवा नहीं है ऐसे ही कोई लहर कोई तरंग अगर हमारे बीतर नार है वह छड़ है भजन का और वह है आत्मा का साथछात का बस फिर हम उसको ये भी नहीं कह सकती है कि वो हमारी बहों के बीच में रहती है कि वो सैस्र सार पर रहती है कि वो हिर्दे पर रहती है ऐसा भी हम कुछ नहीं कह सकते है इसलिए बड़े मज़े की बात है ये ऐसा विवेक अपने गुरू जी से प्राप्त करके और हमें साम सुवेरे दिन में और ऐसा नहीं कि पदम आसनें लगा करके आप जैसी अवस्ता में हो आप कुर्सी पर बैठे हो सांत चित से तो वहीं पर तुम अपना देख सकते हो अपने तगत पर बैठे हो अपने आसन पर बैठे हो रात को बैठे हो दिन में बैठे हो बैठना चाहिए कहीं कहीं हम देखते हैं तो अपन फांतु की बातों में ज़्यादा समय खतम कर देते हैं और यह ध्यान रखना चाहिए कभी-कभी हम देखते हैं जैसे आश्रम पर भी देखते हैं तो कहीं कोई मुबाल बजा रहा है या कहीं जोड जोड से कोई बात हैं कर रहा है नहीं जिस समय मतलब सांत हो बैठ गए या अपने-अपने आसनों पर पहुंच गए तो यह सारी ची इन अनभूतियों के साथ साथ तुमारे जीवन की वह सक्ति जाग्रत होगी कि जो तुम्हें जिन चीजों की जरूरत होगी वह ओटोमेंटिक अपने आप तुमारे आसपास गहराने लगेंगे जिना कहरो है कि तुम जाकर के दिल्ली केंद्र में तुम बंजा होगे मंतरी क है बंजा होगे मोदी के बगल जाए बैठ होगे नई बहुं जाकर के कोई बड़ी बात नहीं है वह ओं लोग ही तो बेठी है बहुनलोग है पर उसके अपना काम भी तो नहीं चलेगा इसलिए हमें जितनी चीनचीजों की जरूरत हैं जितनी हमें आवस सकता है रो Engagement चाना freue तो इसलिए मैंने निवेदन किया आप ऐसे सद्गुरु संतों के सानिद में जा करके एक छोटी छोटी दो कहानी बताएं एक बो लोग थे कि तीन बर्दानों में वो कुछ नहीं मांग पाए एक बो आदमी था किसी गुरु का प्यारा कि एक ही बर्दान में सारी की सारी भी ले लिए और भैसे ले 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 लिए तो वो उसको कहते हैं विवेक इस तरीका विवेक के साथ में और हम अपना जीवन बनाएंगे तो आप सभी भाई वेनों का जीवन अच्छा बनेगा सुन्दर बनेगा संतों का यही भाव है हमें तो आज कोई उमीद नहीं थी मौस मौसम भी खराब था सालग भी यह बहुत बड़ा तो हम सोच रहें कि आज कौन आएगा एक तो मौसम खराब है दूसरे सालग है कहीं लगुन टी का पांत बरात आए रही हैं जाए रही हैं तमाम और आदमी रात में सोच खाखा करके और जग जग करके फिर परेशान हो जा हैं कि आप ऐसी बिशंप पर स्तितियों में भी और आप बहुत कोई दूर से धॉल पुर से बजार से गामों से कोई मुरे ना से कोई अमा से जाने कांगा से भाई वेन यहां पर और संतों की बाणियों को सुनने के लिए और आप आप पर क्रकास हो आपका जीवन अच्छा बने सुन्दर बने बस्चे नहीं सुमंगल कामनाओं के साथ बोलो सद्गुर कभीर साहे बंदगी